अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my YouTube channel. तो आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी बॉक्स चिकन patties. तो इसके लिए आपने सबसे पहले क्या करना है कि आपने टू टेबल स्पून ऑयल ले लेना है पैन में और उसके अंदर आपने अदरक लहसुन की जो है वो पेस्ट ऐड करनी है। आप चार से पाँच जवे जो है वो लहसुन के और दो से तीन स्लाइसेस जो हैं वो अदरक के लेकर उसको पीस लें और उसकी पेस्ट बना लें। उसके बाद आपने जो है वो 500 ग्राम्स कीमा लेना है, चिकन का कीमा लेना है और उसको इस अदरक लहसुन ऑयल की पेस्ट में जो है वो सौते कर लेना है, पका लेना है ताकि इसका कच्चापन दूर हो जाए और तकरीबन आपने इसको 10 से 15 मिनट के लिए पकाना है। आप देखें इसका कलर बिल्कुल चेंज हो गया है।
थोड़ा सा सेंटर में।
अब हम इसमें जो है टू टीस्पून जो है सॉल्ट ऐड करेंगे।
हम्म, डाल दो।
अब हम इसमें वन टीस्पून ऐड करेंगे रेड चिली पाउडर और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे वन टीस्पून जो है कोरिएंडर यानी कि ज़ीरा हम इसमें ऐड करेंगे।
हम्म। एक मिनट ना, भाप से वो ब्लर हो जाता है। धनिया, हाँ ये हो गया सही।
सूखे धनिया का भी एक टीस्पून इसमें ऐड करेंगे और चिली फ्लेक्स जो है वो अगर आप नॉर्मल तीखा रखना चाहते हैं तो वन is enough, लेकिन अगर आप ज़्यादा तीखा चाहते हैं तो आप दो भी डाल सकते हैं।
ऊपर ठीक है। मिर्च। हम्म, ब्लैक पेपर हो गया।
और साथ में एक काली मिर्चों का जो है वो टीस्पून आपने ऐड करके इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। और लास्ट में आपने इसमें जो है वो धनिया डालकर इसको मिक्स करने के बाद थोड़ी देर के लिए इसको ठंडा होने देना है, क्योंकि इस स्टफ़ी के अंदर अभी जो है प्याज और हरी मिर्चें जानी हैं। जब तक वो ठंडा हो रहा है हम रोल ये समोसे की पट्टियाँ जिसमें भी आप चाहें फिलिंग कर सकते हैं। तो हम समोसा की पट्टी ले रहे हैं क्योंकि हमने इसकी box patties बनानी है। इनको हमने जो है वो अच्छे से सेपरेट कर लेना है, क्योंकि सेपरेट करने में जो है it's a very tough task for me, it's a tough, आप लोगों के लिए ईजी हो सकता है। अब आपने क्या करना है, छः से सात हरी मिर्चें और तीन प्याज जो है उनको फाइनली चॉप करके जब आपका चिकन का कीमा बिल्कुल ठंडा हो जाए तो उसमें मिक्स कर लेना है। इसको ठंडा होने की रीज़न ये है कि अगर हम इसको गरम-गरम इसमें हम ऐड कर देंगे चीज़ें तो ये पानी छोड़ देगा। ठंडा होने पर ये बिल्कुल भी पानी नहीं छोड़ेगा और आप जब ये box patties खाएंगे तो क्रंची क्रंची जो है वो उसके अंदर प्याज की फ़ील आएगी। आपने क्या करना है कि आपने दो समोसे की पट्टी को एक वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल रख लेना है, जैसे हम लोग प्लस का साइन बनाते हैं, और सेंटर में एक बड़ा टेबल स्पून जो है अमेज़े का सेंटर में डाल देना है। चारों साइड्स पे आपने जो है वो पानी अप्लाई करना है फिंगर के साथ, बिल्कुल देसी तरीके के स्टाइल में, कोई भी हम इसमें फैंसी नहीं कर रहे। उसके बाद हमने एक साइड जो है वो ऊपर टर्न करनी है और उसके बाद जो है वो सेकंड वाली साइड ओपन करनी है। बिल्कुल आपके सामने ओरिजिनल बना रही हूँ, कोई कट एडिट नहीं करके देख सकते, जैसे कि आप लोग देख रहे हैं कि बिल्कुल हमने सेकंड साइड जो है उसको ऊपर टर्न कर देनी है। और ये बहुत ही इजी है, क्विक है, जिसको ने कभी कुछ नहीं बनाया वो ये तो ज़रूर बना सकता है। इसी तरह आपने चारों कॉर्नर जो है वो उसके एक साइड पे लाकर जो है वो उसको बंद कर देना है। सी this one, ये बिल्कुल आपकी बॉक्स चिकन पैटी बिल्कुल रेडी है।
और इसकी एक बहुत अच्छी बात समोसे से ये है कि ये ज़्यादा क्रिस्पी होती है क्योंकि इसके अंदर डबल समोसा पट्टी यूज़ हुई है। और देखिए हमारे जो क्रिस्पी किस्म के chicken box patties जो हैं वो रेडी हो गए हैं। अब मैं इसको फ्रिज में स्टोर कर लेती हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।